नमस्कार, आप देख रहे हैं 4 PM और मैं हूँ आपके साथ nidhi tiwari. देश की राजधानी Delhi में आज पीएम मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की बैठक चल रही है और Delhi में हो रही इस बैठक को लेकर सियासत भी जमकर हो रही है। दरअसल केंद्रीय बजट को राज्यों के खिलाफ बताते हुए india ब्लॉक वाले राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने इस मीटिंग का बहिष्कार किया है, ये कहते हुए कि जब हमारे लिए किसी तरह का बजट नहीं है, हमारे लिए किसी तरह की सुविधा नहीं है, तो हम इस मीटिंग में क्यों ही शामिल होंगे। इस, अ, क्योंकि 15 मुख्यमंत्री इस नीति आयोग के सदस्य हैं, लेकिन इनमें से 7 मुख्यमंत्री मीटिंग में नहीं पहुँचे हैं, जिसमें खास तौर पर नीतीश कुमार का नाम सामने आ रहा है कि नीतीश कुमार आखिर इस बैठक में क्यों नहीं पहुँचे हैं। हालाँकि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamatabanerjee इस बैठक में शामिल तो हुई, लेकिन बीच में ही मीटिंग छोड़कर बाहर निकल गए और कई आरोप भी लगाए। लेकिन सबसे बड़ी खबर यह है कि इस बैठक में नीतीश कुमार नहीं पहुँचे और क्योंकि नीतीश कुमार पहले भी आपको याद होगा कि एक दो बार नीति आयोग की बैठक में नहीं, में नहीं पहुँचे हैं, इसके बाद किस तरह का खेल उन्होंने बिहार में किया है आप अच्छे से जानते हैं। और इसके बाद जो है इसी नीति आयोग को लेकर तमाम तरह की कहानियाँ हैं और तमाम तरह की खबरें चल रही हैं। इसी पर आज हम चर्चा करेंगे और इस चर्चा में हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर अखिल स्वामी सर। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो अ, सबसे पहले अ, मैं खबर दिखाती हूँ। देखिए लिखा हुआ है, अ, दैनिक भास्कर की खबर है और लिखा है कि मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की बैठक शुरू, india ब्लॉक के 7 मुख्यमंत्री नहीं आए, mamatabanerjee शामिल हुई, nitishkumar भी नहीं पहुँचे। और ये 7, अ, जो मुख्यमंत्री हैं, 7 राज्य कौन से हैं, तो, अ, इसमें लिखा हुआ है देखिए कि 7 राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने बैठक में आने से इनकार कर दिया। इनमें तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, केरल और झारखंड शामिल है। वहीं india के प्रमुख सहयोगी जेडीयू के nitishkumar भी बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं। उनकी जगह उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और मुख्य सचिव ब्रजेश मल्होत्रा शामिल हुए हैं। तो ये, अ, खबर है सर। और आपने, अ, देखा हुआ है कि nitishkumar इस बैठक में शामिल नहीं हुए, तो ये अपने आप में बहुत चौंकाने वाली खबर है। एक बार पहले भी एक दो बार जब nitishkumar नीति आयोग की बैठक में नहीं पहुँचे थे तब भी बहुत बड़े सवाल उठे थे, और एक बार तो जब वो नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं हुए थे तो उसके कुछ टाइम बाद हमने देखा था कि nitishkumar ने बिहार के अंदर, आ, राजद के साथ गठबंधन कर लिया था, और आज एक बार फिर से nitishkumar जो है वो उस बैठक में नहीं पहुँचे हैं। तो क्या आपको लगता है कि nitishkumar अंदर खाने क्या इस बात को लेकर नाराज है कि उनको स्पेशल स्टेटस का दर्जा जो मिलना था वो मिल नहीं पाया है? क्या इस बात को लेकर वो नाखुश है?
देखिए nidhi, Delhi के अंदर ये चर्चा है कि मोदी जी को पता चल गया है कि उनको सत्ता सौंपनी है और मार्गदर्शन मंडल में जाना है, ये बात उनको पता है और ये Delhi के सभी जगह पर ये बात चर्चा इसकी हो रही है। केवल उन्होंने आरएसएस से एक निवेदन किया है कि मेरे को 15 अगस्त का झंडा फहराने दीजिए, क्योंकि मैंने कहा था और उसके बाद मैं खुद ही मार्गदर्शक मंडल में चला जाऊँगा। अच्छा, इसके अलावा मोदी जी ने एक और बात कही है और एक बात वो चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि उनको ऐसा न लगे देश की जनता को कि आरएसएस के दबाव में या जनता के दबाव में या आपसी मतभेद के कारण वो प्रधानमंत्री पद छोड़ रहे हैं। क्योंकि देखिए, आज तक जो संसदीय दल की बैठक है भारतीय जनता पार्टी की वो नहीं हुई है, NDA की बैठक हुई है, लेकिन बीजेपी संसदीय दल की बैठक नहीं हुई है। इसका मतलब यह है कि मोदी जी को यह पता चल गया है कि उनको सत्ता छोड़नी है, लेकिन उन्होंने 20 दिन और आरएसएस से मांग लिए हैं। आप क्या समझती हैं उत्तर प्रदेश के अंदर जो हो रहा है और जो सारी चर्चाएँ चल रही हैं कि केशव प्रसाद मौर्य को और ब्रजेश पाठक को दिल्ली का वरद हस्त है और गृह मंत्री का वरद हस्त है, वास्तविकता यह है कि योगी जी ने मोदी जी को ललकार दिया है और योगी जी ने कहा है कि अगर उत्तर प्रदेश को तुमने छेड़ा तो अभी तो तुम 240 सीट पे हो, तुम 150 सीट पे उतर जाओगे और सारा पट्टी खोल दूँगा मैं कि किस प्रकार चुनाव में हेरा फेरी करके भारतीय जनता पार्टी वालों को जिताया गया है। तो ये जो उत्तर प्रदेश के संघर्ष संघर्ष चल रहा है, जो बिहार के अंदर जहां जहां भारतीय जनता पार्टी के अंदर मतभेद उभर रहे हैं, जो पुराने भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं और जो कांग्रेस से आए हुए भारतीय जनता पार्टी के बीच के लोग हैं, उनके अंदर तलवारें खींची हुई हैं। मोदी जी को पता है, लेकिन वो केवल सारा दोष जो है वो नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू को देना चाहते हैं, वो शहीद बनना चाहते हैं कि देखिए मैंने तो अपने हिसाब से काम किया, लेकिन अब मैं क्या करूं, चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार ने समर्थन वापस ले लिया। He is forcing Nitish Kumar and Chandrababu Naidu to withdraw support so that he is a facing, उनके पास एक सेविंग फ्रेज फेस रहे। इसके अलावा आज के तारीख में देखिए जिस प्रकार का बजट बना है और mamatabanerjee वहाँ पहुँची और तमतमाई हुई बाहर निकली, क्योंकि ऐसा लोकतंत्र में नहीं होता। मैं सुन रहा था पंजाब की जो अकाली दल की सुखबीर सिंह बादल की पत्नी है, जो सांसद हैं, एकमात्र सांसद हैं अकाली दल की, उनकी बात का, आप पंजाब के साथ अन्याय कर रहे हैं। जब पानी ज्यादा होता है तो पूरा फ्लड कर देते हैं, जब कम होता है तो पानी को बाहर ले जाते हैं। उत्तर प्रदेश की आप बात नहीं करते क्योंकि योगी जी से आपकी पटती नहीं है, मतलब, और मध्यम वर्ग की आपने बिल्कुल कमर को तोड़ के रख दिया है। तो वास्तविकता में इस बजट ने और सारी भावभंगिमाओं में और जो पिछले 10 साल के अंदर नहीं हुआ कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर विद्रोह नहीं दिखा, आज के तारीख में हर स्टेट के अंदर विद्रोह है।
और अगर ये केवल आरएसएस, मोदी जी और अमित शाह के बीच की बात नहीं है, ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि मोदी जी अगले 20 दिन के प्रधानमंत्री हैं।
बिल्कुल ठीक बात करें सर। और जो लगातार खबरें आ ही रही थी और mamatabanerjee पहले ही कह रही थी कि मैं जाऊँगी और वहाँ पर विपक्ष की आवाज बनकर जाऊँगी, लेकिन अगर मेरी बात नहीं सुनी गई तो मैं जो है मीटिंग छोड़ दूँगी, और यही उन्होंने किया। और जो है साफ तौर पर उन्होंने अपनी जो वॉकआउट है उसकी वजह बताते हुए कहा कि बैठक में विपक्ष की ओर से सिर्फ मैं शामिल हुई थी और भाजपा के मुख्यमंत्रियों को बोलने के लिए 10 से 20 मिनट का समय दिया गया, जबकि मुझे केवल 5 मिनट मिले। उन्होंने बताया कि जब मैं पश्चिम बंगाल के मुद्दे पर बोल रही थी तब मेरा माइक बंद कर दिया गया, मुझे अपनी पूरी बात तक नहीं रखने दी गई। क्या राज्य के मुद्दों को रखना गलत है? और यहाँ मेरा पश्चिम बंगाल के लोगों का अपमान किया गया। ऐसे में विपक्षी नेता अब सवाल उठा रहे हैं कि अगर विपक्षी नेताओं के साथ, विपक्षी दलों के साथ इस तरह का व्यवहार किया जाएगा तो फिर आखिर केंद्र और राज्यों के बीच तालमेल कैसे बैठ पाएगा?
देखिए nidhi, यही हो रहा है। जबकि आप सोचिए वेस्ट बंगाल के अंदर जितनी पार्लियामेंट की सीट हैं, पूरे हिंदुस्तान में चौथे या पाँचवें नंबर का स्टेट है। महाराष्ट्र हो गया, तमिलनाडु हो गया, बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, ये पाँच स्टेट हैं जिसमें सबसे ज्यादा सीटें हैं। उसके मुख्यमंत्री को, और जो एकमात्र मुख्यमंत्री विपक्ष को रिप्रेजेंट कर रही है और जिसने भारतीय जनता पार्टी को धूल चटा दी है, उसको आप बोलने नहीं दे रहे। इसका माने बंगाल की आवाज को आप सुनना नहीं चाहते। अच्छा देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी करती है वही गोदी मीडिया करती है, और जो गोदी मीडिया करती है वही भारतीय जनता पार्टी करती है। मैंने वीडियो डाला था सुबह, आप ही ने उसको पब्लिश किया है। हम लोगों को गोदी मीडिया में जो लोग राष्ट्र धर्म की बात करते हैं, जो देश को जोड़ने की बात करते हैं, हम लोगों को म्यूट किया जाता है, हमको नहीं बोलने दिया जाता। और जो केवल हिंदू मुसलमान करते हैं, जो केवल देश को तोड़ते हैं, उनको पांच पांच छह छह बार जो mamatabanerjee कह रही हैं, जैसे सत्ता पक्ष के लोगों को बोलने देंगे, विपक्ष वालों को नहीं बोलने देंगे, वही गोदी मीडिया कर रहा है। आपके दर्शक श्रोताओं से मेरा निवेदन है, गोदी मीडिया को बायकॉट कीजिए। अगर देश को आपको एकजुट रखना है और देश को मजबूत करना है, ये गोदी मीडिया को बायकॉट कीजिए। केवल YouTube चैनल देखिए, केवल ओटीटी प्लेटफॉर्म देखिए, हमारा निंदा कीजिए, हमें कंट्राडिक्ट कीजिए, हमें ट्रोल कीजिए, हमें प्रशंसा कीजिए, जो मनाए करिए, लेकिन गोदी मीडिया मत देखिए।
बिल्कुल ठीक बात है सर, और इस बैठक को लेकर और भी कई सारी खबरें आई हैं और बैठक को लेकर खुलकर अब विरोध सामने आ रहा है कि नीति आयोग की बैठक केवल नाम की रह गई है, काम की नीतियाँ नहीं बन रही और लगातार आप देख रहे हैं कि मोदी सरकार की जो नीतियाँ हैं उससे कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है और इसी को लेकर जो है अब इसका विरोध देखने को मिल रहा है। क्या लगता है सर आपको कि नीति आयोग की बैठक सिर्फ़ और सिर्फ़ एक सच में केवल नाम की रह गई है, काम कुछ भी नहीं हो रहा है इसमें?
देखिए, नीति आयोग क्या, वित्त मंत्री क्या, कोई भी चीज में कुछ काम नहीं हो रहा है। देखिए, इन्होंने चुनाव के पहले ये आरोप लगाया था कि कांग्रेस सत्ता में अगर आ गई, इंडिया अलायंस सत्ता में अगर आ गया तो मंगलसूत्र भेज देगा। अब आप nidhi सोचिए, किसी महिला से बात कीजिए, मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग और गरीब, पहली बात तो उसके पास सोना ही नहीं होगा। सत्तर हजार का दस ग्राम का सोना आज के तारीख में गरीबों के लिए, लेकिन अगर नारी उसको उसके माता पिता ने दिया होगा या उसके सास ससुर ने दिया होगा या उसके पति ने दिया होगा, भगवान ना करे अगर उसको सोना बेचना पड़े, बीस परसेंट का टैक्स लेंगे आप। अरे मंगलसूत्र तो आप बेच रहे हैं, आपने आम आदमी की पकड़ से, और सोने पे कितना जीएसटी है और मेडिकल इंश्योरेंस पे कितना जीएसटी है। मेडिकल इंश्योरेंस पे जीएसटी ने हम बुढ़ों की ऐसी की तैसी कर दी है। आज से पांच साल पहले, पंद्रह साल से मैं प्रीमियम पे कर रहा हूं, तीस हजार था, फिर चालीस हजार हुआ, फिर पचास हजार हुआ, फिर साठ हजार हुआ, इस बार नब्बे हजार का प्रीमियम मुझे देना पड़ रहा था तीन लाख के इंश्योरेंस पे। मतलब हम लोगों को न तो ये मेडिकल इंश्योरेंस लेने देंगे, ना हमको रेलवे में ट्रेवल करने देंगे, ना हमको ये जीने देंगे। अरे ठीक है, आप पूंजीपतियों के पेट भरिए। और जो गुजरात के एक व्यक्ति ने जिसने एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया था वो देश छोड़ के भाग गया, लापता हो गया। अरे गरीब लोगों को, मध्यम वर्ग को देश के अंदर जीने दीजिए, उनको सांस लेने दीजिए। ये पांच हजार दस हजार करोड़ की शादी और सोने के तार से बना हुआ दस करोड़ का सूट और पांच पांच ड्रेस बदलना और सात हजार करोड़ के हवाई जहाज में घूमना और बारह करोड़ की कार में घूमना आपको शोभा नहीं देता है। आप हिंदुस्तान जैसे गरीब देश के अंदर रहते हैं जिसमें अस्सी करोड़ लोग पांच किलो मुफ्त अनाज पे केवल जिंदा हैं। मैला न्यूट्रिशन में हम सबसे ज्यादा बुरी स्थिति में हैं, हंगर इंडेक्स में सबसे ज्यादा बुरी स्थिति में है, और वहां जाके पचास साठ अपने गुजरातियों को इकट्ठा करके और जिंदाबाद जिंदाबाद करके देश का डंका नहीं बजता। आप देश को पूरे विश्व के अंदर हमारी छवि को बिगाड़ रहे हैं, मेरे हिंदू धर्म की छवि को बिगाड़ रहे हैं और हिंदुस्तान की हमारी जो आपसी मेलजोल की और परिवार की भावना थी उसको नष्ट कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर आप। और mamatabanerjee का जो बयान है वो भी सामने आ गया है, तो मैं बयान एक बार अपने दर्शकों को सुनवाना चाहूँगी कि वो कितने गुस्से में जो है वो बाहर निकली हैं।
कीजिए, नहीं तो प्लानिंग कमीशन को वापस ले आइए। मैं और एक बात बोला, देखिए मेरे स्टेट के लिए भी आपको कहना है कि आप तीन साल से हमारा एक सौ दिन का काम बंद करके रखा, आप आवास योजना बंद करके रखा, प्रधानमंत्री योजना बंद करके रखा, आप रोड, रूरल रोड बंद करके रखा, ऐसे कोई गवर्नमेंट नहीं चलते हैं। आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए। If you discriminate between your party to other party, then how the country will run?
अरे आप कितना आगे ले रहे हैं?
When you are in power, you have to take care for all. You cannot discriminate between boys and girls.
Boom on আছে, বুম অন আছে, Boom on আছে।
मैंने जो बोलना एक ने बोला है उसका बाद में बस मैं हूँ माइक स्टॉप कर दिया। हम, हम
Are you walking out, ma'am? दीदी আপনি কি ওয়াকআউট हो रहा बाबू
हमारा देखिए, मैं बोलने चाहते थे आओ थोड़ा बात, लेकिन मेरे को बोलने के लिए वो पांच मिनट में स्टॉप कर दिया।
दादा बूम ऑन कीजिए।
जब हमारा से बहुत आगे जो बोला है पांच, पांच जन, वो लोगों ने कोई बीस मिनट बोला, कोई पंद्रह मिनट बोला, कोई दस मिनट बोला, और अपोजिशन को ओर से मैं अकेला आया, लेकिन तब भी मेरे को पांच मिनट में स्टॉप कर दिया। This is insultation.
अ, तो सर आपने देखा होगा कि कल से ही गोदी मीडिया चिल्ला चिल्ला कर बता रहा था कि india गठबंधन में दरार पड़ गई है और गठबंधन ने नीति आयोग की बैठक का बहिष्कार कर दिया, लेकिन mamatabanerjee जा रही हैं। लेकिन आज जो है वो बिल्कुल ही उल्टा हो गया। ममता दीदी गई तो फंड मांगे, लेकिन उनका माइक बंद कर दिया गया है। ऐसे में जब वो बैठक छोड़कर बाहर निकली और जमकर भड़ास भी निकाली, और तो मतलब अगर वो बैठक में नहीं जाती तो भले ही सरकार की इतनी किरकिरी नहीं होती, लेकिन उन्होंने बैठक में जाकर सच सामने ला दिया कि नीति आयोग की बैठक का सच क्या है और कितना खराब व्यवस्था चल रही है कि यहाँ लोकसभा अध्यक्ष माइक बंद करते हैं, वहाँ मोदी जी जो है अब माइक बंद करने लगे।
देखिए, आज शुरुआत में, प्रारंभ में मैं जय संविधान नहीं कह पाया था, तो जय संविधान, जय भीम और महात्मा गांधी की जय। देखिए, यही होता है ट्रैप में लेना। गोदी मीडिया को mamatabanerjee ने ट्रैप में ले लिया। सारा गोदी मीडिया सारे दिन केवल देश को तोड़ने का षड्यंत्र रचता है। और जिस प्रकार से पार्लियामेंट के अंदर म्यूट, खैर अब तो वो हिम्मत नहीं पड़ रही है, जिस प्रकार से ललकारा जा रहा है, जिस प्रकार से अभिषेक बनर्जी ने और जिस प्रकार से कंगना रनौत को लोगों ने, विपक्षी दलों ने रगड़ा है, और कि 2014 में देश को आजादी मिली है इतनी, और कह रहे हैं सात सौ, सात सौ साल का इतिहास बन गया और प्रधानमंत्री मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए। अरे देश को स्वतंत्र हुए ही 75 साल हुए हैं कंगना जी। मंडी के लोगों को, प्रबुद्ध लोगों को प्रणाम करता हूं और माफी माँगता हूं।
हिमाचल प्रदेश मेरी ननिहाल से बिल्कुल लगा हुआ है, उत्तराखंड का मैं, मेरी ननिहाल है और हिमाचल प्रदेश के लोग बड़े बुद्धिमान होते हैं। क्षमा चाहता हूँ आपसे, माफ़ी चाहता हूँ, मंडी के लोगों ने बुद्धिमानी का परिचय नहीं दिया। विक्रमादित्य सिंह को हटा के, अरे ऐसे मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट को आप ले आए जो क्या बोलती है पार्लियामेंट में उसको खुद नहीं पता, कोई ज्ञान नहीं है। देश का पहला प्रधानमंत्री कौन था? सुभाष चंद्र बोस। ये कंगना रनौत कहती हैं। और हिमाचल प्रदेश जैसी प्रबुद्ध राज्य की जनता का प्रतिनिधित्व करती हैं। अरे तो देश की जनता से मेरा हाथ जोड़ के प्रणाम है, इंटरव्यू ले लिया कीजिए अपने कैंडिडेट्स का। और इसीलिए मैं बार बार निवेदन कर रहा हूँ, राहुल गांधी और मोदी जी का एक डायरेक्ट डिबेट करा दीजिए, नेशनल डिबेट। वो लीडर अपोजिशन है, वो सदन के नेता हैं, करा दीजिए डिबेट, पूरा हिंदुस्तान देखे, मैं भी देखूँगा। और अगर उसमें राहुल गांधी जवाब नहीं दे पाए और मोदी जी ने पॉइंट स्कोर किए, उसी दिन मोदी जी के शिष्यता ग्रहण कर लूँगा। लेकिन मैं जानता हूँ ना मोदी जी ऐसा करेंगे ना ऐसा होगा। अरे लोगों को म्यूट करके, और सभापति महोदय आपको ये शोभनीय नहीं है, आप पंच की कुर्सी में बैठे हुए हैं, आप जिस प्रकार से दिखा रहे हैं, और इस बार विपक्ष वो नहीं है, राज्यसभा के अंदर मेजोरिटी नहीं है आपकी। अभी तो यूट्यूबर्स के खिलाफ, ओटीटी प्लेटफॉर्म के खिलाफ भी ये बिल लाने वाले हैं, नहीं पास करा पाएँगे, फिर अध्यादेश ले आएँगे, कुछ ना कुछ नाटक करेंगे, क्योंकि ये चाहते नहीं है कि देश की जनता को सच्चाई सुनाई पड़े। ये केवल देश के जनता के दिमाग में हिंदू मुसलमान, हिंदू सिख, हिंदू क्रिश्चियन घोलना चाहते हैं। लेकिन हिंदू भी जाग गया है और सही में जाग गया है, और जागने से उसको पाया, उसका सोना भी लुट गया है, उसके रियल एस्टेट भी लुट गया है, उसकी नौकरियाँ भी लुट गई हैं और बेरोजगारी भी हो गई है और उसके बाद महँगाई भी बढ़ गई है। अब हिंदू जाग गया है।
जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर। और हमारे एक दर्शक है, वो आपसे नीति आयोग को लेकर ही सवाल कर रहे हैं कि क्या आपको लगता है कि प्लानिंग कमीशन जितना सीरियस और फोकस थी, नीतीश जो नीति आयोग है उतना ही भ्रमित है, सिर्फ़ मोदी जी की जी हुजूरी तक सीमित रह गया है?
अरे कौन सी ऐसी संस्था है nidhi? आपके श्रोता दर्शक दिल पे हाथ रख के बताएँ, मोदी जी के जमाने में कौन सी ऐसी संस्था है जो निष्पक्ष है? चुनाव आयोग निष्पक्ष है? पाँच करोड़ वोट ज़्यादा गिन लिए गए, जितने पड़े उससे ज़्यादा गिन लिए गए। माने लोकतंत्र की हत्या, नीति आयोग क्या, पुलिस विभाग क्या, सीबीआई क्या, अनिल देशमुख खुलेआम आरोप लगा रहे हैं, एफिडेविट दिया है उन्होंने कोर्ट में। उनसे कहा गया था उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे के खिलाफ एफिडेविट दे दो।
हम उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे को अरेस्ट कर लेंगे। और दिशा सालियान, वो दुनिया भर की कहानियाँ जो Social Media में घूम रही थी कि एक बार अनिल देशमुख स्टेटमेंट दे दें, फिर उसके बाद शिवसेना को हम खत्म कर देंगे। अनिल देशमुख मर्द है, मैं प्रणाम करता हूँ अनिल देशमुख को, जानता नहीं हूँ। वो आदमी दबाव में नहीं झुका। अगले दिन उसके यहाँ रेड हुई, तेरह महीने जेल में रहा, नहीं झुका। मराठे ऐसे ही होते हैं, पूरा हिंदुस्तानी आदमी ऐसा होता है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, अशोक चौहान जैसे, सुनील जाखड़ जैसे, रवनीत सिंह बिट्टू जैसे। शर्म आनी चाहिए, रवनीत सिंह बिट्टू गुंडे की तरह संसद के अंदर चन्नी जी को मारने के लिए आगे बढ़े थे। अरे तुम्हारे बाबा ने बलिदान दिया है इस देश के लिए, और जिस कांग्रेस की रोटी खाई है तुमने 50-60 साल, और कांग्रेस ने तुम्हें मुख्यमंत्री बनाया, तुम्हारे बाबा को तुमको दो बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया, उसको धोखा देके और चुनाव हारने के बाद तुम मंत्री बन गए हो और बाहें बढ़ा के तुम चन्नी की तरफ बढ़ रहे हो। शर्म आनी चाहिए, वरना हिंदुस्तान का इतिहास बिगड़ जाता अगर उस दिन ये जाके अकेला चढ़ रहा था लड़ने को, मारने पीटने को, और चुनाव हार गया। इसके क्षेत्र की जो वो हैं अमरिंदर सिंह, उनकी पत्नी चुनाव हार गई। ये जाके इनका हाल हुआ है वहाँ पर। यहाँ जीतते थे, वहाँ हारते हैं, लेकिन क्योंकि इन्होंने धोखा दिया है कांग्रेस को, इसलिए इन्हें मंत्री पद मिल गया। और सुनील जाखड़ अध्यक्ष बने बैठे हैं, बलराम जाखड़ के बेटे, सब कुछ बलराम जाखड़ को कांग्रेस ने दिया। और राहुल गांधी एक मोची के जाके जूता गांठ रहा है।
जी सर, और कल जो है पीएम मोदी ने मतलब सारी हदें ही पार कर दी। कल कारगिल दिवस के मौके पर जब वो पहुँचे हुए थे और शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करने, तो इस दौरान उन्होंने कार्यक्रम को भी संबोधित किया और यहाँ पर सेना में जो अग्नि अग्निपथ स्कीम आई है उस पर हमला बोल, बोलते हुए विपक्ष को भी निशाने पर लिया और कहा कि ऐसा भ्रम फैलाया जा रहा है कि सरकार पेंशन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है। तो वो कह रहे थे कि मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आज आज जो है वो मोदी के शासनकाल में जो भर्ती होगा, क्या उसे आज ही पेंशन देनी होगी? उसे पेंशन की नौबत तो 30 साल बाद आएगी, तब मोदी 105 साल का होगा, तब ना तो मोदी की सरकार होगी। तो क्या ऐसा नेता है कि 30 साल बाद वाली चीज के लिए आज गाली खाएगा?
तो अग्निवीर क्यों बनाया है? अग्निवीर क्यों बनाया है? खुद तिहत्तर साल की उम्र में, तिहत्तर साल की उम्र का आदमी कह रहा है कि हमें युवा चाहिए। अरे युवा के लिए प्रधानमंत्री पद क्यों नहीं खाली कर देते? और अपनी पेंशन क्यों नहीं बंद कर देते? अपने सांसदों की पेंशन क्यों नहीं बंद कर देते? एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पाँच बार अगर सांसद बनता है, पाँच बार की पेंशन मिलती है उसको।
मैंने पांच छह लाख सात लाख रुपए महीना तो उसको पेंशन ही पेंशन मिल जाती होगी, और बाकी सुविधाएं अलग हैं, बड़ी कोठी मिल जाएगी, बिजली मिल जाएगी, एनएसजी कमांडो मिल जाएंगे जिससे जनता दौड़ा ना सके। अच्छा ये बताइए, इन्होंने एक और बात कही वहां पर, ये तो सेना का प्रस्ताव था, हमने तो माना। अब बता दें मा-, माननीय प्रधानमंत्री महोदय, आप अग्निवीर से सहमत हैं या असहमत हैं? अगर आप सहमत हैं, अगर आप अग्निवीर के समर्थक हैं, कहा उन्होंने कि हाँ हम अग्निवीर के समर्थक हैं, तो कहिए हम अग्निवीर के समर्थक हैं, किसने प्रपोज किया किसने नहीं किया, बात खत्म हो गई। और असहमत हैं तो उसे रिजेक्ट कीजिए, लाइए पुरानी वाली स्कीम, बच्चों को लेने दीजिए पेंशन, मेडिकल फैसिलिटी, उनके परिवार को, अ, समृद्ध होने दीजिए। डकैत बन रहे हैं अग्निवीर, और अभी तो एक केस बाहर आया है, पता नहीं कितने बन गए होंगे डकैत, क्योंकि इतने पैसे से कोई भी बच्चा जिसने आर्मी लाइफ देख ली हो और उसको पूरी शिक्षा मिल गई हो आर्म्स चलाने की, वो डकैती बनेगा, नौकरी नहीं मिलनी है। क्योंकि जो एक्स सर्विसमैन को उन्होंने वादे किए थे कि सीआरपीएफ में ले लेंगे, बीएसएफ में ले लेंगे, पुलिस में ले लेंगे, किसी को नौकरी नहीं मिली। मध्य प्रदेश के अंदर हाईकोर्ट के अंदर केस चल रहा है इस बारे में, किसी को नौकरी नहीं दी इन्होंने। अरे नौकरी होगी तब ना देंगे, डायरेक्ट को देंगे या अग्निवीर को देंगे या इस रिजर्वेशन वाले को देंगे या उस रिजर्-, अरे नौकरी तो हो।
जी बिल्कुल सर, और एक वीडियो सामने आया है गोदी मीडिया को लेकर और भाजपा प्रवक्ता की, जो आपने देखा होगा बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, और जो शाजिया इल्मी है, भाजपा प्रवक्ता है, उन्होंने इंडिया टुडे के फोटो जर्नलिस्ट के साथ, वीडियो जर्नलिस्ट के साथ किस तरह की अभद्रता की है, एक बार वीडियो दिखाती हूँ, फिर इसके पीछे का पूरा मामला बताती हूँ।
तो ये वीडियो है और ये कितनी ज़्यादा फजीहत हो रही है कि मतलब इन्हें कोई बात बुरी लग गई तो उनके घर पर जो इंडिया टुडे का वीडियो जर्नलिस्ट रिकॉर्ड कर रहा था, उसे इन्होंने धक्के मारकर और गाली देकर अपने घर से बाहर निकाला। और ये इसमें मिसबिहेव का जो वीडियो है वो राजदीप सरदेसाई ने ही जारी किया है, लेकिन कुछ खास नहीं कहा है उस ट्वीट में, कहीं देखा ही नहीं जा रहा कि कोई विरोध देखा जा रहा है। तो मतलब आपको नहीं लगता कि अपने सहयोगियों को के लिए, अपने एम्प्लॉइज के लिए कम से कम आज तक वालों को आवाज उठानी चाहिए और इन बीजेपी वालों से डरना नहीं चाहिए?
देखिए, गोदी मीडिया का यही हश्र होने वाला है। जितनी चरण वंदना कर रहे हैं, जितना पैर धो धो के पी रहे हैं, ये यही होगा, ये गुंडे हैं। कहना नहीं चाहिए महिला हैं, महिलाओं के खिलाफ इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए, बट चीजें she is behaving like a गुंडा, दादा की तरह बिहेव कर रही है। अगर कोई बेचारा अपनी नौकरी करने के लिए वहां आपकी इंटरव्यू लेने आया है, फोटो लेने आया है, और आप अपने गेस्ट से इस तरह की बदतमीजी करते हैं। असल में आज संजय सिंह ने राज्यसभा के अंदर बहुत बढ़िया बात कही है। उन्होंने सत्ता पक्ष की तरफ उंगली उठाते हुए कहा है, जेलें खाली करा लो, तुम लोग जेल जाने वाले हो। आपने सुना होगा। ये घबराए हुए हैं, ये जेल जाएंगे। इन्होंने जितनी बेहूदगी की है, जितनी बदतमीजी की है, मैं जिस चैनल में गया था, जिसका मैंने वीडियो बनाया था, उसकी एंकर मुझसे कहती है, मेरी बहत्तर साल की उम्र है, उसकी पैंतीस छत्तीस साल की उम्र होगी, एंकर की कुर्सी पे बैठी है तो मुझसे कहती है, आप एनिमेटेड स्टाइल में बोल रहे हैं, एनिमेटेड स्टाइल में बोल रहे हैं। माने मेरी भाव भंगिमा पे और मेरे बोलने के तरीके पे, गुरु के तरीके पे वो एक बत्तीस तैंतीस साल की लड़की मेरा अपमान करेगी क्योंकि वो लड़की है। लेकिन बुजुर्गों का मान सम्मान करना, और ये हम इनके माता पिता ने इनको नहीं सिखाया है, क्योंकि इन्हें बढ़ाया जाता है, इनको कहा जाता है कि जो भी राष्ट्रहित की बात करे उसको बेइज्जत करो, और ये बेइज्जत करते हैं, यही बेइज्जत कर रही है लड़की। अरे वो बेचारा अपनी नौकरी कर रहा है, अपने पेट पाल रहा है, अपने परिवार को पाल रहा है, नौकरी मिलना मुश्किल है इसलिए ऐसा कर रहा है। और ये प्रवक्ता बन गई तो अपने को पता नहीं कहां का लाट साहब समझती हैं, जो एंकर बन जाती हैं समझती हैं पता नहीं कौन सी वो सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन गई। पहले गेस्ट बुलाएंगी, विनती करके बुलाएंगी और उसके बाद बेइज्जत करेंगी। आपके श्रोता दर्शकों से दोबारा निवेदन करता हूं, गोदी मीडिया को बाइकॉट कीजिए।
बिल्कुल ठीक बात है सर, और यही हश्र हो रहा है और आगे भी होगा, लेकिन इसके बाद भी ना तो गोदी मीडिया सुधरने वाला है, ना तो इनके प्रवक्ता वो भी बुलाएँगे और इधर भी जाएँगे, कोई भी किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं होने वाली। इन्होंने भी धमकी दी है कार्रवाई की और उन्होंने भी कहा है कि हम आगे इसका कोई कड़ा कदम उठाएँगे, लेकिन कुछ भी नहीं होने वाला है, ये सब जानते हैं। फिलहाल सर एक और आज सुबह ही आतंकी हमला हो गया, इसकी जानकारी सामने आई, एक जवान के शहीद होने की खबर है और इस जो अभी नई सरकार बनी है, उनचास दिन हुए हैं और इन उनचास दिनों में चौदह आतंकी हमले हुए हैं जिनमें पंद्रह जवान शहीद हो गए हैं, लेकिन कहीं कोई खबर नहीं, सरकार से कोई सवाल नहीं, ना तो सरकार का कोई जवाबदेह है इस पर। क्या लगता है सर कि कम से कम रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को ही इसको लेकर संसद चल रही है, संसद में ही कोई बयान दे दे या किसी तरह का स्टेप उठाया जाए, किस तरह की आतंकवादी घटनाओं पर रोक लगाई जा सके?
कितनी रेल दुर्घटनाएँ हो गई जब से ये सत्ता में आए हैं, कितनी रेल दुर्घटनाएँ हो गई, कितने पुल टूट गए, आतंकवादी घटनाएँ तो हो रही हैं, इनका किसी चीज पे कोई नियंत्रण नहीं है। पहले इन्होंने मुसलमानों की ऐसी की तैसी की, फिर मणिपुर के अंदर क्रिश्चियनों की ऐसी की तैसी की, अब ये अमृतपाल सिंह के नाम पर सिखों की ऐसी की तैसी करने में लगे हुए हैं। और ये नहीं समझ रहे हैं, जितना ज्यादा गाली देंगे इंजीनियर रशीद को और अमृतपाल सिंह को, देश को उतना कमजोर करेंगे, उसको अलगाववाद की तरफ ले जाएँगे। लेकिन धर्म संसद में खुलेआम गुंडाई करने वाले लोग, हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले लोग, नहीं लगाम लगेगी उन पर, नहीं लगेगी, चाहे देश को ये तोड़ दें तीन चार भागों में। अरे 142 करोड़ लोगों का ये परिवार है हिंदुस्तान। हमारे देश में कोई हिंदू मुसलमान सिख ईसाई नहीं था। हमने सन बासठ का भी युद्ध देखा, पैंसठ का देखा, इकहत्तर का देखा, कारगिल का देखा। इतना टूटा हुआ हिंदुस्तान इन्होंने तोड़ा है। ये सत्ता पक्ष ने हिंदू मुसलमान और सिख ईसाई में देश को तोड़ा है। मणिपुर अभी तक नहीं संभाल पाए हैं ये। कभी पेरियार के पीछे पड़ जाते हैं, कभी अंबेडकर राइट्स के पीछे पड़ जाते हैं, कभी सिखों के पीछे पड़ जाते हैं, और सारा उत्पात मचा रखा है कांवड़ियों ने रास्ते मार्ग पर। कहीं कार तोड़ते हैं, कहीं होटल तोड़ते हैं, कहीं रेस्टोरेंट तोड़ते हैं, और वहाँ पुलिस जाके केवल बीच बचाव करती है, अरेस्ट नहीं करती उनको, क्योंकि उन्हें वोट चाहिए। हम जैसे जो असली हिंदू हैं, जो शांतिप्रिय हिंदू हैं, जो मिलजुल के रहना चाहते हैं, हमारी बात नहीं सुनेंगे। ये तोड़फोड़ करने वाले हिंदुओं की बात सुनेंगे, क्योंकि वही इन पार्टी, इनकी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। उन्हें गुंडागर्दी चाहिए, उनको लूटपाट चाहिए।
बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं सर आप और कई विषयों पर आज हमने चर्चा की और बहुत-बहुत शुक्रिया सर आपका इस सार्थक चर्चा के लिए। तो आप देख रहे थे आज की चर्चा जिस तरह से नीति आयोग की बैठक हुई और उसमें कई मुख्यमंत्रियों ने बॉयकॉट किया और इसके अलावा mamatabanerjee जब पहुँची भी तो उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया, उनका माइक बंद किया गया, उनको बोलने का मौका नहीं दिया गया, तो वो भी मीटिंग छोड़कर निकल आई। तो और भी तमाम चीजों पर हमने चर्चा की। कैसी लगी आपको ये चर्चा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। चैनल को सब्सक्राइब भी करें और ज्वाइन भी। नमस्कार।